आज इस शंखला में प्रस्थुत है संसार के सुप्रसित धुवाई ग्यानिक आईजेक न्यूटन के जीवन पर आधारित कारिक्रम न्यूटन की कहाली बहुत पुरानी बात है इंग्लेंड के एक शहर में एक बालक रहता था एक दिन उसकी बड़ी बेहन ने उससे पूछा न्यूटन भाईया भाईया मैं देख रही हूँ कि आजकल तुम हर समय कुछ ना कुछ सोच दही रहते हो मैं खाना देकर जाती हूँ तो वो भी बड़े-बड़े ठंडा हो जाता है आखेर बात क्या है भाईया कैथरीन एक दिन मैं सेब के बाग में बैठा हुआ था तब ही एक सेब नीचे आगिरा मैं उसी सेब के बारे में सोचता रहता हूँ वाईया ये भी भला कोई सोचने की बात है सेब के बाग में सेब तो अकसर ही नीचे गिरते रहते हैं इसमें इतना सोचने की क्या बात है कि तुम खाना खाना भी भूजाते हो कैथरीन मेरी प्यारी भेना क्या तुमने कभी सोचा है कि सेथ या कोई भी वस्तू उपर से नीचे ही क्यों गिरती है ये तो हमेशा से ही होता आया है भला इसमें नया क्या है सेब के नीचे गिरने में नया कुछ नहीं है मगर प्रश्न तो नया है ना मैं इसका पता लगा कर ही रहूँगा सेब पेड़ से नीचे ही क्यों गिरा अरे अरे अब क्या सोचने लगे भाया पहले खाना खालो कैथरीन खाना रख दो मैं खालूँगा ये तो तुम रोजी कहते हो आज मैं यहीं सामने बैटकर तुम्हें खाना खिलाओंगी तब ही जाओंगी अच्छा बाबा लओ खा लेता हूँ ये हुई ना बात ये बालक कोई और नहीं बलकि महान ब्रिटिश भोतिक शास्त्री तथा गनतग्य आईजक नूटन था नूटन का जन्म चार जन्वरी सन 1643 को इंग्लेंड के लंका शायर में वुल्स्थोर्प नामक स्थान में हुआ था उनकी प्रारंभिक शिक्षा एक मामूली स्थानी अपाट्छाला में हुई बारहे वर्ष की आईउ में उन्हें ग्रन्थम में ग्रामर स्कूल में विध्यवत शिक्षा पाने के लिए भेजा गया कुछ वर्ष बाद एक दिन नूटन की मां हन्ना उनकी स्कूल के प्रधानाचारे से मिलने गई सर क्या मैं अंदर आ सकती हूँ आईए आईए मिसेजना आईए बैठिये जी हाँ मिसेजना कहिए सर मेरा बेटा नूटन पढ़ाई में कैसा चल रहा है देखिए मिसेजना नूटन एक बहुत ही शांत सौमे और चिंतनचिल सुभाव का बालक है हाँ सर वो तो वो शुरू से ही है किन्तु वो कुछ पढ़ता लिखता भी है की नहीं देखिए मिसेजना नूटन को नई नई खोजें करने तथा मकैनिकल काम करने में घजब की महारत हांसिल है एक बार उसने पवन चक्की बनाई क्या आप जानती है मिसेजना कि वो कैसे चलती थी नई आप बताएए नूटन ने चुहे की पूँच में धागा बान दिया और धागे का दूसरा सिरा पवन चक्की से बान दिया अच्छा अब जब चुहा उछल कूद करता या दोडता तो पवन चक्की चलती और इसी तरह मिसेजना एक बार उसने अपने लिए चार पहियों वाली एक गाड़ी बनाई जो डगमगाते हुए चलती थी उसे वो अंदर बैठे बैठे ही मोड भी सकता था अच्छा सर घर में भी वो अपनी चचेरी बहन और अन्य लड़कियों की गुडियों के लिए मेज कुर्सी बनाया करता था लेकिन सर अब वो 17 साल का हो गया है और मैं चाहती हूँ कि वो कुछ काम करे ताकि घर का खड़ चल सके सर और मैं उसे खेते काम में या फिर भेड़ पालने के काम में लगाना चाहती हूँ लेकिन वो न जाने क्या-क्या अजीवो गरीब खिलोने बनाता रहता है या फिर उपकरन बनाता रहता है मैं तो उसे तंग आ गई हूँ देखे मिसिस हन्ना जहां तक मैं न्यूटन को समझ पाया हूँ मैं तो यही कहूँगा कि स्कूली शिक्षा पूरी करने के बाद आपको उसे केम्बरिज विश्व विद्याले में भेजना चाहिए सर लेकिन मैं उसकी पढ़ाई का खर्च नहीं उठा सकते इसकी चिन्ता आप ना करें वो एक हुनहर विद्यारती है जी उसके लिए मैं उसकी स्कूल की फीस माफ कर सकता हूँ शुक्रिया सर फिर तो मैं उसे आगे पढ़ने के लिए जरूर भेजूँगी जरूर भेजेगा मिसिस हन्ना जी इस प्रकार आर्थिक अभावों से जूश थे न्यूटन ने अपनी पढ़ाई जारी रखे सन 1661 में वो ट्रिनिटी कॉलेज में दाखिल हुआ वहाँ वो अपना खर्च बागी अमीर बच्चों के व्यक्तिकत कारे करके निकालता था केम्ब्रिज में न्यूटन ने फ्रेंच दार्शनिक रहने डिसकाटे की पुस्तकों को पढ़ा और तभी से उसने अपने आसपास के पर्यावरण, पदार्थों की प्रकृति, प्रकाश, रंग, ब्रह्मांड के नियम आदि पर प्रश्न करने शुरू कर दिये एक दिन न्यूटन सूर्य की ओर एक टक देख रहा था तभी उसका मित्र विल्यम वहाया न्यूटन, अरे न्यूटन, तुँ एक आख बंद करके सूर्य की ओर यू टक टकी लगाए, कबसे देख रहे हो और क्यों देख रहे हो विल्यम, मैं रंगों से संबंधित एक प्रश्न की जाच कर रहा हूँ इसे लिए सूर्य की ओर एक टक देख रहा हूँ लेकिन तुम कब तक ऐसे ही देखते रहोगे? जब तक सभी रंग बदल नहीं जाते मगर इससे तो तुम्हारी आख खराब हो सकती है हाँ, वो तो है, किन्तो मेरे पास इस प्रश्न की जाच करने का कोई दूसरा उपाय भी तो नहीं है मुझे दिखने दो क्या हुआ? क्या हुआ नियुकर? मुझे आख से कुछ दिखाई नहीं दे रहा मेरी आख के आखे आरे जिल मिला रहे है मैंने तो पहले ही कहा था, लेकिन तुम माने नहीं चलो, मैं तुम्हें साहरा देकर अंदर ले चलता हूँ अब तुम्हें कई दिन तक अंधेरे कमरे में ही रहना पड़ेगा जब तक कि तुम्हारी आख पूरी तरह ठीक न हो जाए लेकिन विलियम, मैं अपने प्रश्न का उत्तर खोज कर ही रहूँगा खोज लेना उत्तर, लेकिन निधाल तो आराम करो सन 1665 में इंग्लेंड में प्लेक की महामारी फैली और 10 अक्तूबर सन 1665 को केम्रिज विश्विद्याले को भी बंद कर दिया गया न्यूटन को अपने घर लोटना पड़ा परन्तू विश्विद्याले का बंद होना भी न्यूटन के लिए वर्दान साबित हुआ अब न्यूटन पढ़ाई से छुट्टी पाकर पूरा समय अपने शोध कार्रे पर लगा सकता था सन 1666 न्यूटन के जीवन का अत्यधिक महत्वकून वर्ष सिद्ध हुआ इसी साल न्यूटन ने आधुने कैलकुलस पर तीन शोध पत्र प्रस्तुत किये न्यूटन अरे विलियम अरे न्यूटन न्यूटन तुमने तो कमाल कर दिया तुम्हारे इन शोध पत्रों की पूरे यूरोप में धूम बची हुई है और 23 वर्ष की छोटी सी आयू में ही तुम यूरोप के प्रमुख गणे तग्ये बन गए हो अच्छा न्यूटन क्या तुमने कभी गैलीलियो और जॉन केपलर की इससे संबंदित पुस्तके पढ़ी है हाँ विलियम गैलीलियो ने अपनी पुस्तक में वस्तुओं के वापस धर्ती पर गिरने के बाद कही है और जॉन केपलर के अनुसार सभी ग्रह सूर्य के चारो और चक्कर लगाते हैं क्या तुम जानते हो मित्र एक बार बच्पन में मेरे साथ क्या हुआ था भला मैं कैसे जान सकता हूँ मैं कोछ जियोतिशी तो हूँ ने अच्छा बताओ क्या हुआ था मैं एक दिन बाग में सेब के पेड़ के नीचे बैठा था और एक सेब मेरे सिर पर आ गिरा मैं कई दिन तक यही सोचता रहा कि ये सेब पेड़ से सीधा धर्ती की और ही क्यों गिरा दाएं बाएं या उपर क्यों ने गिया तब से ये प्रश्न मुझे लगातार परिशान करता रहा लेकिन विलियम अब मुझे कुछ कुछ समझ में आ रहा है क्या समझ में आ रहा है यही कि धर्ती के अपनी धुरी पर घूमने से जो बल पैदा होता है वो उपर से गिरने वाली किसी भी वस्तू को धर्ती की तरफ खीशता है और उसे हवा में इधर उधर या उपर नहीं जाने देता अच्छा अच्छा हाँ यही है इस प्रश्ण का उत्तर इसी प्रकार चिंतन, मनन, अध्ययन तथा वैज्ञानिक प्रयोग करते करते न्यूटन ने गती के तीन नियम और उन पर आधारित गुरुत्वा कर्शन का नियम बना लिया न्यूटन द्वारा बताये गए गती के तीन नियम इस प्रकार है पहला नियम है कोई भी वस्तु जिस स्थिती में है उसमें तब तक कोई परिवर्तन नहीं आता जब तक उस पर कोई बाहरी बल न लगे दूसरा नियम है, जब किसी वस्तु पर बल लगता है, तो उसकी स्थिती या गती में परिवर्तन उस बल की मात्रा के अनुरूप होता है और तीसरा नियम है, कोई भी वस्तु अपने पर होने वाली क्रिया के विरुध उतनी ही प्रतिक्रिया करती है गुरुत्वा कर्शन है क्या? गुरुत्वा कर्शन के लिए अंग्रेजी शब्द है ग्रेविटेशन जो प्राचीन लेटिन शब्द ग्रेविटास से बना है ग्रेविटास का अर्थ है भारीपन न्यूटन के गुरुत्वा कर्शन के नियम के अनुसार ब्रह्मान में स्थित प्रतेक पिंड दूसरे पिंड को खीशता है और जिस बल से खीशता है वो उनके आकार तथा केंद्रों के बीच की दूरी के अनुपात में होता है न्यूटन ने सन 1668 में एक नए प्रकार की दूरबीन बनाई इस दूरबीन की प्रसिद्धिक तथा उप्योगिता ने न्यूटन का नाम पूरी वैज्ञानिक बिरादरी में चमका दिया इस खोज के बाद दूरबीन का आकार खट कर केवल 6 इंच लंबा तथा 1 इंच व्यास का रह गया इतना ही नहीं ये छोटी दूरबीन पिछली दूरबीन की तुलना में 30 गुणा बहतर थी व्यास पती शनी आदी दूर स्थित ग्रहों को देखने में ये दूरबीन विशेश रूप से सहायक थी अक्तूबर सन 1669 में न्यूटन को गनित का प्रोफेसर नियुक्त कर दिया गया सन 1696 में वे लंदन मिंट के वॉर्डन तथा सन 1699 में वहां के मास्टर बन गए सन 1703 में उन्हें रॉयल सोसाइटी का अध्यक्ष पद प्राप्त हुआ जिस पर वे मृत्यू परियंत रहे सन 1705 में क्वीन एनी ने उन्हें नाइट हुड की उपाधि से सम्मानित किया इस उपाधि से सम्मानित होने वाले निूटन पहले वेग्जानिक थे 31 मार्च सन 1727 को ये महान वेग्जानिक इस संसार से विदा हो गया निूटन ने कई पुस्तकें लिखी अपनी पहली पुस्तक कुछ दार्शनिक प्रश्न के आरंभ में वे कहते हैं प्लैटो मेरा मित्र है अरस्तु मेरा मित्र है लेकिन मेरा सबसे प्यारा मित्र है सत्य निूटन की प्रसिद्धि का प्रमुख आधार है सन 1687 में प्रकाशित उनकी अद्भुत पुस्तक Mathematical Principles of Natural Philosophy इसे संख्षेप में प्रिंसिपिया भी कहते हैं आधुनिक विज्ञान के इतिहास में ये पुस्तक मील का पत्थर मानी जाती है सन 1704 में निूटन की एक और महत्वपूर्ण पुस्तक आप्टिक्स प्रकाशित हुई आप्टिक्स में निूटन ने प्रकाश का सिध्धांत प्रस्तुत किया निूटन के समय तक रंगों के बारे में अजीब और गरीब तथा अलग-अलग धारनाए थी जैसे के प्रिज्म किसी भी प्रकाश को रंगीन बना देता है परन्तु निूटन ने सिध्ध किया कि सफेद रोश्नी अलग-अलग रंगों से बनी होती है और प्रिज्म उन रंगों को केवल छित्रा भर देता है यानि अलग-अलग रंगों को दिखा देता है विज्ञान के छेत्र में सरवदा चमकने वाले इस सितारे के योगदान को ये संसार कभी नहीं भुला सकता उनके महान योगदान के लिए हम सब उनके सदा कृतग रहेंगे